नवस्कार आप देख रहे हैं News 24 Express आज हम फिर एक कहानी लेके जुड़ेवे हैं एक कहानी अधिभूत कहानी सच अगर जानियेगा तो इसके पीछे बहुत बड़ा है बिहार में आदिवासी होना क्या गुना है बिहार में अगर आदिवासी के कैटेगरी में अगर हम है तो क् बिहार में मैं आपको एक ऐसे जगह से अबगत कराने जा रहा हूं पूर्या जीले का बैसी पर बैसा परखंट यानि चंदवार पंचायत के वार्ट नबर बाड़ा में आप खो रहे हैं यहां यह जो गाउं है बाड़ा नमसाट यह नदी के टापू में इधर जाईएगा तो सामने भी नदी है पीछे जाईएगा तो नदी है साम इधर जाईए दो किलोमेटर बैक जाईए दखिन तरफ वहां भी नदी है पूरब जाईए फिर नदी है यानि यह गाउं जो है में टापू पर बसाववा है नहीं यहां विधाई जी आते हैं और नहीं यहां के सा और नहीं यहां पर कोई अच्छा सा घर है देख सकते हैं कि अधिवासी के लोगों का घर भी वह अपने मेहनत मजदूरी के बल अपना घर गुजर्बसर कर रहा है सोच सकते हैं सरकार स्टे और स्टे के नाम पर घर बहुर रुपए की लागत देती है क्यों आखिर ब्याहर सरकार की ऐसी कौन सी योजना है जो धरातल पर आदिवासीं के लिए लाया गया हो मैं आपको अफ़त करा रहा हूं वार्ट नमर 12 के सड़कों से भी आईए जरा सा इन सड़क को भी दिखा दे आपको यह सड़क है कच्ची सड़क है जब बरसात का दीन होता होगा तो यहां पर कीचर से भड़ा हुआ यह सड़क होता होगा मगर यहां के लोगों ने जो बताया कि यहां बेवस्था कुछ भी नहीं है और नाहीं बिजली है हमारे बीच आएव है आदिवासी सेवा कल्यान केंद्र के सची बबलु बास्की भी आएव है अलाकि तिमुल कॉंग्रस के बिहार परदेश अध्यक्ष भी है हम उनसे बात है नाहीं बिजली है नाहीं पीजल है नाहीं इसकूल है अंगनवड़े केंद्र विजबाज में बना दिया है और बाकि हम लोग जितना ही बच्चा को पड़ा रहे हैं अपना सर पर कफन बान को उस पर जाते हैं बहुत बड़ी बात है कि जो आदिवासी समाज के सांथ किस करेकाल में एक बात है कि यहां लोगों ने बताया कि यहां इस टापू में ना कोई स्कूल है और नहीं कोई सिक्षा की पवस्था के नाम पर कोई समस्था है अफसोस की बात है पीछे हमने देखा एक अंगनवाड़ी केंद्र है जो जंगल से बढ़ा हुगा है चाओड़ वहां बहुत सारे हैं विदाय के संसर्थ रहें कभी यह दो वोड़ दने के वक्त में आप लोग भाषकार नहीं करते हैं बशकार तो फेर भी दियार नहीं दिता है कि ट्याएं हुद्ध लोग लेकर हैं तो किसे अना सारव बाद जो आदिवासी पूला में मेडिया बला आया है तो ज़रूर कोई ना कोई काम करके जाएगा तो बिय आच्या हो गोटीगिए सिप्शनिटिफर ने कहां एक यह सैंगा देखिए कुछ लोगों नहीं कहा है इसे मामले को अगर दिखाती है तो सरकार के कानों तक पहुंचती है और सरकार को हिलाने का काम इसे तो सरकार के इंकुरी के गया है एक गार में चला गया दो घर में बस अहीं तो यह नितीज कुमार का सच की बिहार को ठगने का काम जो नितीज बाबू कर रहे हैं सत्ता में बैठके सवस्तों यहीं है कि आदिवासी के नाम पर करोरों रुपय का फंड आता है फिर दरातल पर क्यों नहीं चलिए हम मात करते हैं बबलु बास की से बबलु जी आज आप आए हैं आपके साथ हमारी मीडिया टीम आई है क्या इन गरीबों का वाज कौन मनेगा सबसे पहले तो आपको और आपका जो टीम है सबको मैं दिल से बहुत बहुत धनिवाद देता हूं आज हम लोग पूर्णिया जीला के बर्सा परखंड के चनवार पंचाद में आये हुए हैं मुझे सूचना मिली थी कुछ आदिवासी लोग जो हैं बीच डाकु में बसे ह कि यहां जो इस तीती देखे हैं बहुत बुरा है यहां कम से कम 700 प्रिवार से ज्यादा लूप रह रहा है यहां सरकार से इन लोगों को समझ यह वंची रखा गया है यह नहीं नहीं इंद्रावास मिला है नाई कल यहां पर ना प्योजल का सूविदा है और नहीं आसावज बिहार में आदिवासी होना क्या गुला है जहां भी हम लोगों ने जाज परताल किया है जहां भी हम लोग सर्वेटीव मेडिया लेके गए हैं पूरी तरह सरकार लाप से वंचित रखा गया है तो मैं यहीं चाहता हूं कि सरकार को खास करके आदिवासीयों पर ध्यांग दिय तरह सकती है जले हम और बच्टे हैं बच्छे लोगों से बات कर लें वाद वाद परसात एन गयां सब्सक्राथ ईयो हों पस्क्राइब हैं वी सिक्स में कहां स्कूल है मैं चन्धवार जाती हो अस allemweg बरसात में किसे जात ल में दि लिस्त निसे, बिकास के नाम पर स्रहुन होती नहीं है कि यहां है यहां जाबनी में जीए और यॉटी नहीं है, News 24 Express ने ऐसे मामले का एक्सपोज इसलिए किये है कि सरकार जो अपने काउं में पर्दा डाल रही है इसका सिलसला खुल रहा है अब News 24 Express ऐसे मामले को लेकर लगातार आपको अब गत कराएगी मैं पूर्णिय जीले से समवधाता News 24 Express के लिए मिनहाज आलो